हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आप सभी को मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएं। और आज मैं आप लोग के लाई हूँ chikki की रेसिपी। और ये chikki हम बनाएंगे तिल, मूंगफली और गुड़ से। और ये chikki बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। अगर आपकी chikki अच्छी नहीं बनती हो तो एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा ताकि आपकी chikki भी हमेशा अच्छी बने। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। chikki बनाने के लिए मैं यहाँ पे ली हूँ 200 ग्राम तिल और तिल को हमें अच्छे से साफ़ कर लेना है, उसके बाद ही हम इसकी chikki बनाएंगे। और साथ ही साथ मैं यहाँ पे ली हूँ 100 ग्राम मूंगफली और मूंगफली को मैं पहले से ही भून के रखी हूँ। और यहाँ पे मैं ली हूँ 300 ग्राम गुड़। तिल और मूंगफली जितना है उतना ही मिला के हमें उसके बराबर ही हम गुड़ रखेंगे। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक पैन गरम करेंगे। जैसे ही हमारा पैन गरम हो जाएगा हम इसमें तिल को डाल देंगे और अब हम तिल को चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे जब तक कि तिल चिटकने ना लगे और इसे अच्छी सी सौंधी सी खुशबू ना आने लगे तब तक हम इसे भूनेंगे। और इसे भूनते टाइम पे हम गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे ताकि इसका कलर बहुत ज़्यादा चेंज ना हो, ये जले ना, इसलिए हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही भूनना है। तिल को भूनते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हो गए हैं और तिल से बहुत अच्छी सी सौंधी सी खुशबू आ रही है। और ये देखिए आप लोग देख सकते हैं तिल चिटकने लगे हैं। तो चलिए अब हम इसे ज़्यादा इसे नहीं भूनेंगे और अब हम इसे निकाल लेते हैं। तिल को निकालने के बाद आप मूंगफली भून लें। मैं मूंगफली पहले से ही भून के रखी थी इसलिए उसका वीडियो नहीं दिखाई हूँ। और अब हम फिर से पैन रखेंगे और पैन में हमें डालना है एक से दो चम्मच के करीब घी। घी हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे गुड़। और गुड़ डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक से दो चम्मच के करीब पानी। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है हमें, बहुत थोड़ा सा ही डालेंगे, बस एक से दो चम्मच के करीब जितना। और गुड़ को आप छोटे-छोटे टुकड़े कर लें, उसके बाद ही आप पैन में डालें या फिर आप इसे ग्रेट करके डालें। इससे क्या है, गुड़ जल्दी से मेल्ट हो जाता है, बहुत ज़्यादा देर नहीं लगता है इसे पकाने में। और गुड़ को पकाते टाइम पे हमें गैस का फ्लेम लो रखना है, हाई या मीडियम नहीं करेंगे इसे। और ये देखिए गुड़ में ना झाग आने लगा है, गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो चलिए अब हम इसे चेक करेंगे। इसे चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, एक कटोरी में पानी ले लेंगे और इसमें हम गुड़ की कुछ बूंदें डालेंगे और इसे हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। जब गुड़ हमारा ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इस तरह से इसे चेक करेंगे। ये देखिए गुड़ अभी अच्छे से नहीं पका है, ये बिल्कुल भी जमा नहीं हो रहे हैं, ये फैल जा रहे हैं। तो चलिए हम इसे थोड़ी देर के लिए और पकाते हैं और इसे बीच-बीच में ज़रूर चेक करते रहें, बहुत देर के लिए इसे ना छोड़ें। और ये देखिए मैं दोबारा से चेक कर रही हूँ और अभी इस टाइम पे क्या है, गुड़ अच्छे से बंध रहा है लेकिन ये टूट नहीं रहा है। तो गुड़ को हम तब तक पकाएंगे जब तक कि गुड़ ठंडा होने के बाद अच्छे से टूटने ना लगे। तो हम इसे थोड़ी देर के लिए और पका लेते हैं। और आप ना इसे बीच-बीच में चेक करते रहें हर दस पंद्रह सेकेंड पे, क्योंकि गुड़ बहुत जल्दी पक जाता है। अगर बहुत ज़्यादा पक गया गुड़ तो फिर आपकी chikki का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और ये देखिए गुड़ को पकते हुए लगभग फिर से एक मिनट हो गए हैं और अब मैं फिर से आप लोगों को चेक करके दिखा रही हूँ। तो फिर से हम पानी में गुड़ की कुछ बूंदें डालेंगे और उसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और जैसे ही हमारा गुड़ ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम फिर से इस तरह से उसे चेक करके देखेंगे।
ये देखिए गुड़ हमारा जो है अभी आसानी से टूट जा रहा है, यानी कि गुड़ अच्छे से पक गया है। तो चलिए अब हम इसमें तिल को मिक्स कर लेते हैं। तिल डालने के बाद फटाफट से अब हम इसमें मूंगफली भी डाल देंगे और मूंगफली को मैं इस तरह से हल्का सा दरदरा पीस करके डाली हूँ। आप चाहें तो मूंगफली को बिना पीसे भी डाल सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, इसे सेट करने के लिए एक प्लास्टिक का सीट लेंगे और उस पर घी लगा के उसे ग्रीस कर लेंगे। उसके बाद ही हम इस पर तिल और मूंगफली का जो मिक्सचर है उसे डालेंगे। आप चाहें तो इस तरह से इसे थाली में भी सेट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप प्लास्टिक सीट पे इसे सेट करते हैं तो आपको निकालने में बहुत आसानी होती है। और अब हम इसे फटाफट से एक चम्मच की सहायता से या फिर कटोरी की सहायता से आप इस तरह से इसे फैला सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा चम्मच से फैलाई हूँ। उसके बाद हम इसके ऊपर से एक और प्लास्टिक का सीट रखेंगे और बेलन की सहायता से इसे हम हल्का हल्का सा बेल देंगे और इसे पतला कर लेंगे। आप इसका लेयर अपने हिसाब से मोटा या पतला कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें एक बेलन की सहायता से इसे हल्का हल्का सा बेल लेना है। बहुत ज़्यादा भी हमें इसे प्रेस नहीं करना है, बस हल्के हाथों से। और फटाफट से ही हमें ये सब करना होता है क्योंकि गुड़ बहुत जल्दी जमने लगता है, इसलिए आप इसे जल्दी जल्दी से कर लें। और ये देखिए मैंने chikki को अच्छे से फैला लिए है और अब हम ऊपर वाला जो प्लास्टिक है उसे हटा देंगे और इसे थोड़ा सा सेट होने देंगे। जैसे ही ये थोड़ा सा गर्म रहेगा वैसे ही हम इसमें कट मार्क लगा लेंगे, क्योंकि जैसे ही chikki ठंडा हो जाएगा तो आप इसे काट नहीं पाएंगे आसानी से, फिर आपको तोड़ के ही खाना पड़ेगा। इसलिए जब ये गर्म हो हल्का उसी टाइम पे हम इसमें कट मार्क लगा लेंगे। chikki का शेप आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आपको जैसे भी काटना हो। मैं इसे काजू कतली वाले शेप में काट रही हूँ, आप चाहें तो इस तरह से काट सकते हैं या फिर चौकोर शेप में काट सकते हैं, या फिर अगर आप इसे नहीं काट पा रहे हो, आपकी chikki हार्ड हो गई हो, तो आप इसे तोड़ करके भी खा सकते हैं, कोई परेशानी की बात नहीं है, हमें तो chikki खाने से मतलब है। और ये देखिए मेरी chikki भी थोड़ी सी हार्ड हो गई थी, फिर भी मैं उसे काट ली हूँ। और काटने के बाद अब हम इसे आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे ताकि chikki अच्छे से सेट हो जाए। और ये देखिए chikki को रखे आधे घंटे हो गए हैं और chikki जो है अच्छे से सेट हो गया हमारा। तो अब मैं आप लोग को तोड़ के दिखाती हूँ। प्लास्टिक सीट पे रखने से यही फ़ायदा होता है कि chikki बहुत ही आसानी से निकल जाती है। अगर आप इसे थाली में जमाएंगे तो हो सकता है आपको थोड़ी परेशानी हो इसे निकालने में। अगर थाली में जमा रहे हो और chikki ना निकल रही हो तो आप थाली को थोड़ा सा गर्म कर ले, उससे क्या है chikki बहुत आसानी से निकल जाती है। और अब हम इसके पीसेस अलग-अलग कर लेंगे। ये देखिए जैसे हम कट मार्क लगाए हैं उस तरह से chikki हमारी टूट जा रही है। और इसे तोड़ने के बाद अब हम इसके छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे। और ये देखिए chikki बनाना कितना आसान था ना, तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा अपने घर में। अभी ठंड का मौसम चल रहा है और ठंड में तिल, मूंगफली, गुड़ ये सब खाना बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए, तो आप लोग भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें अपने घर में। और अगर आप लोग को chikki की रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताएं chikki की रेसिपी कैसी लगी। और आप लोग एक बार अपने घर में इसे ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपकी chikki कैसी बनी है। मेरी तो बहुत अच्छी बनी थी, यकीन मानिए आपकी भी बहुत अच्छी बनेगी। तो चलिए हम फिर मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, happy Makar Sankranti.